नमस्कार प्यारे साथियों, Nanak classes Shiv sir YouTube channel पे आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत है। आज की क्लास में हम बहुत ही शानदार एक वीडियो पढ़ने जा रहे हैं। काफ़ी इंतजार था और हर एक विद्यार्थी के में रहता है जब हम राजस्थान के पर्यटन के टॉपिक को पढ़ते हैं। आज हम चर्चा करेंगे राजस्थान के पर्यटन टॉपिक के अंदर दस सर्किट हैं राजस्थान के अंदर परिपथ। कहने का मतलब राजस्थान पर्यटक नगरी है एक तरह से देखें। कुछ अनुमान के अनुसार राजस्थान को पिछले दो सालों से पर्यटक के क्षेत्र में खूब सारे पुरस्कार मिले हैं। जैसे उदयपुर को तो हर प्रकार की कोई साइट है वो अवार्ड देती है, चाहे रोमांस हो, चाहे वेडिंग हो, ठीक है, डेस्टिनेशन हो या घूमने के हिसाब से हो, यानी दिसंबर महीने का हो, जनवरी महीने का हो, उदयपुर को क्या क्या, जैसलमेर को, जैसलमेर जैसे अभी जोधपुर के उमेद पैलेस को अवार्ड मिला, जैसलमेर के अवार्ड मिलते हैं जो धोरे हैं उनके लिए, जयपुर का आमेर, जंतर मंतर, हवा महल पूरी दुनिया में शुमार है, तो उसके लिए पर्यटक आते हैं। तो अपने राजस्थान के अंदर मैं आपको बताऊं दस पर्यटक परिपथ हैं। कितने? दस पर्यटन परिपथ कह दो या सर्किट है वर्तमान में, कुछ प्रस्तावित भी है, उनकी भी चर्चा करेंगे। तो देखो आज की क्लास में हम दस पर्यटक परिपथ सर्किट की चर्चा करेंगे, उनमें कौन से जिले शामिल है और जिलों के अंदर किन किन के पर्यटनों के लिए प्रमुखता दी गई है, उनकी चर्चा करेंगे। तो एक बार इस Nanak classes Shiv sir YouTube channel को सब्सक्राइब कर लो ताकि हम निरंतर आपके साथ जुड़े रहे और ये क्लास आपको देते रहे। देखो मरु सर्किट है, मेवाड़ सर्किट है, मेरवाड़ा सर्किट है, शेखावटी सर्किट है, हाड़ौती सर्किट है, मेवात सर्किट है, भरतपुर सर्किट है, माउंट आबू सर्किट है, ढूंढाड़ सर्किट है और रणथंभौर सर्किट है। ये दस सर्किट है, दस के दस मैं मैप के माध्यम से आपको बताऊंगा। सबसे पहला आता है मरु सर्किट। क्या कहें? मरु सर्किट यानी डेजर्ट, मरु सर्किट यानी डेजर्ट सर्किट की हम चर्चा करें, बहुत इंपॉर्टेंट है। सर्किट कह दो या परिपथ कह दो, जापान की जे बी आई सी कंपनी है उसके सहयोग से संचालित है। अब उसमें क्या क्या आता है देखो, मरु सर्किट के अंदर बीकानेर शामिल है, जैसलमेर शामिल है, अब फलोदी भी शामिल हो जाएगा, लेकिन प्रॉपर तैंतीस जिलों के हिसाब से ही पिछला डाटा अभी तक आया है अपने पास। तो जोधपुर हो गया, फलोदी हो गया, ये भी हो गया, और अब नया जोड़ दिया गया है बाड़मेर, बाड़मेर को नया जोड़ दिया गया है। कल को अगर नए जिलों के हिसाब से करें तो भी बालोतरा भी आ जाएगा और फलोदी भी आ जाएगा, जयपुर ग्रामीण, जयपुर शहर दोनों हो जाएंगे। फिलहाल की स्थिति में देखें तो बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर और नया बाड़मेर जोड़ दिया गया है। आज तक प्रश्न ऐसा आता है कि निम्न में से कौन सा मरु सर्किट में शामिल नहीं है, तो ऑप्शन उसमें बाड़मेर आता रहा, पहले आता रहा, अब बाड़मेर नया जोड़ दिया गया है। इसके सहयोग से जापान की जे बी आई सी कंपनी है, उसके सहयोग से इसका विकास हो रहा है। नाम है इसका मरु सर्किट। क्लियर हो गया, प्रश्न आए तो गलत नहीं होगा ना। इधर चलो अब दूसरी साइड, शेखावटी सर्किट, नाम से हमें पता है शेखावटी, चूरू, झुंझुनू, सीकर, अब नीम का थाना और जुड़ गया।
ये देखो चूरू आ गया, झुंझुनू आ गया, सीकर आ गया, प्रॉपर तीन ही है, लेकिन नीम का थाना भी अब इसके अंदर जुड़ जाएगा। अब जब हम क्या करेंगे कि शेखावटी सर्किट है, शेखावटी सर्किट के अंदर ये सर्किट बनाए गए विकास करने के लिए, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बनाए गए। तो हम जब शेखावटी में जाएंगे तो हम सालासर चूरू बालाजी महाराज की जय, हनुमान जी की आराधना करते हैं। पूरे राजस्थान में बालाजी महाराज का ये सालासर मंदिर प्रसिद्ध है। ताल छापर चूरू काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। ताल छापर अभ्यारण्य चूरू के अंदर। लक्ष्मणगढ़ सीकर इको पार्क स्थापित होगा यहाँ पे। राजस्थान का दूसरा आवासीय विद्यालय यहाँ पे स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा लक्ष्मणगढ़ से विधायक हैं कौन? गोविंद सिंह डोटासरा, जो कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष हैं। अभी जो शेखावटी युवा महोत्सव शेखावटी युवा महोत्सव हुआ था वो लक्ष्मणगढ़ के अंदर हुआ था। रेवासा सीकर में जीण माता का मंदिर है, खाटू श्याम जी श्याम जी का मंदिर है जो अपने आप में अद्भुत है, ठीक है। और नवलगढ़ झुंझुनू की हवेलियां और नरहड़ पीर के उर्स लगते हैं, तो ये बहुत प्रसिद्ध है। यानी शेखावटी क्षेत्र हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है, पर्यटक यहाँ पे घूमने के लिए आते हैं। और जाहिर सी बात है, जब इस तरह की घटनाएं हम देखते हैं तो हमें खुद को जिज्ञासा होती है, बोले नवलगढ़ की हवेलियाँ हमें देखनी चाहिए। सालासर हम जाते हैं, हम खाटू श्याम जी जाते हैं, यानी लखी मेले लगते हैं यहाँ पे, इतने पर्यटक आते हैं, तो हर एक को रोजगार मिलता है कि नहीं मिलता? मिलता है ना। तो उसके लिए स्पेशल शेखावटी सर्किट है। और मरु प्रदेश में अभी जैसलमेर के अंदर मरु महोत्सव लगेगा, ऊँटों का दृश्य दौरे देखने के लिए लोग आते हैं दूर दूर से। बाड़मेर में थार महोत्सव, बैलून महोत्सव लगता है, ठीक है। बीकानेर में अभी जनवरी में देखना अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का कुछ नज़ारा अलग ही होता है। तो ये पर्यटकों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दो क्लियर हो गए, एक मरु, दूसरा शेखावटी। तीसरा देखो मेरवाड़ा। मेरवाड़ा नाम सुना है आपने? अजमेर मेरवाड़ा एक नवंबर 1956 को राजस्थान के एकीकरण के सातवें चरण में शामिल हो। वही मेरवाड़ा, मेरवाड़ा की पहाड़ियां मेवाड़ और मारवाड़ को अलग करती है। मेरवाड़ा की पहाड़ियां मेवाड़, ये मेवाड़ और ये मारवाड़ की पहाड़ियों को, ये दोनों को अलग करने वाली है मेरवाड़, यानी अजमेर। अजमेर के अंदर नागौर, अजमेर। अब अजमेर के भाग हो गए, केकड़ी हो गया, ठीक है, केकड़ी हो गया, ब्यावर हो गया, डिडवाना कुचामन हो गया। तो ये क्षेत्र तो आएगा, मुख्य रूप से नागौर अजमेर का भाग आ गया, तो ये भाग आ गए। अब जब मेरवाड़ा घूमने जाएंगे तो हम क्या देखेंगे? पुष्कर, बावन घाट, कार्तिक पूर्णिमा को मेला। और अब की बार जो मेला लगा वो 14 से 27 नवंबर को लगा। कार्तिक पूर्णिमा को इतना विशाल मेला लगता है, ऊँटों की बिक्री के लिए इस समय प्रसिद्ध होता है। राजस्थान का सबसे रंगीन मेला पुष्कर के बावन घाट प्रसिद्ध है। ब्रह्मा जी का मंदिर, सावित्री माता का मंदिर, जहाँ रोपवे भी संचालित है। मेड़ता, मेड़ता चौदह सौ अठानवे में मेड़ता के अंदर कुड़की के अंदर जन्म हुआ था। मेड़ता के अंदर रहती थी कौन? मीराबाई। तो मीरा के मंदिर मेड़ता में देखने को मिलते हैं। किशनगढ़ की बनी ठनी, किशनगढ़ के राजा रा सावंत सिंह। तो ये चीज़ें सारी इंपॉर्टेंट है जितनी भी देखने वाली यहाँ पर इस क्षेत्र के अंदर आती।
उसके बाद में ढूंढाड़ सर्किट। अब ढूंढाड़ सर्किट से नाम हो गया ढूंढ नदी से ढूंढाड़, और वंश कौन सा था? कछुआ है वंश। यहाँ कौन सा वंश? पनपा कछुआ है वंश। जब इस ढूंढाड़ सर्किट की बात आती है तो हम क्या पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं क्या? जयपुर और दौसा। अब देखो, जयपुर ग्रामीण बन गया, जयपुर शहर बन गया, दूदू बन गया, दौसा बन गया, ये सारा का सारा क्षेत्र ढूंढाड़ सर्किट में आ जाएगा। अब हम कहें कि ढूंढाड़ सर्किट को विकसित करना है पर्यटन के लिए, तो हम कहाँ कहाँ ज़्यादा उम्मीद रखते हैं? मेहंदीपुर बालाजी, इच्छापूर्ण मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर दौसा के अंदर है। अब्बानेरी की बावड़ियाँ इतनी प्रसिद्ध है, हर्षद माता का आ, मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। आमेर तो पूछो ही मत, वर्तमान आज और काल की आपने ताज़ा अपडेट देखी होगी कि पिछले जनवरी से नवंबर तक लेकर आमेर, जंतर मंतर, नाहरगढ़ में एक करोड़ से ज़्यादा, यानी जयपुर में एक करोड़ से ज़्यादा पर्यटक आए, यानी राजस्थान के अंदर ये आंकड़ा चल रहा है, राजस्थान में ये आंकड़ा चल रहा है। तो आमेर और सबसे ज़्यादा अगर पिछली आर्थिक समीक्षा देखें 2022-23 में सबसे ज़्यादा विदेशी पर्यटक आए हैं आमेर के अंदर, सबसे ज़्यादा आमेर जयपुर में, दो नंबर पे उदयपुर, और सबसे घरेलू पर्यटक देखें तो पुष्कर के अंदर आए, अजमेर, ठीक है। सामोद हनुमान जी का मंदिर है यहाँ पे, सामोद में सात महल है एक जैसे। रामगढ़, रामगढ़ ये जयपुर वाला, रामगढ़ झील भी है यहाँ पे ये, ठीक है। तो ये ढूंढाड़ सर्किट में बहुत प्रसिद्ध है। गलता जी जयपुर का प्रसिद्ध है, मंकी वैली जिसे कहते हैं, श्री गोविंद देव जी गौड़िया संप्रदाय का नाहरगढ़, ठीक है, नाहरगढ़ हो गया, जयगढ़ हो गया, ये किले इतने प्रसिद्ध है। हवा महल हो गया, हवा महल क्या देखें, जंतर मंतर, इतने पर्यटक यहाँ पे आते हैं देखने के लिए, तो ये अपने आप में इसको हर तरीके से विकसित किया जाता है। तो ढूंढाड़ प्रदेश कितने हो गए? चार। पांचवा देखो मेवाड़ परिपथ, गुहिल राजवंशों सिसोदियों के राजवंशों के लिए प्रसिद्ध कौन सा वंश? मेवाड़ परिपथ। मेवाड़ परिपथ का नाम है उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, सलूम्बर, और ये इधर वाला भाग भी इसमें शामिल है। हालांकि अब इसको जल्द ही अलग बनाया जाएगा, वागड़ सर्किट बनाया जाएगा, बजट के अंदर प्रस्तावित था ये, ठीक है, बजट 2021-22 के अंदर प्रस्तावित था, लेकिन अभी क्लियर नहीं हुआ है। 2021-22 बजट के अंदर था, लेकिन अभी दस सर्किट ही हैं, इसको अभी सर्किट में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है, 2020 21-22 के बजट में। तो देखो राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सलूम्बर भी आ गया, और ये डूंगरपुर प्रताप, डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र भी, प्रतापगढ़ का क्षेत्र भी इधर आ गया। अब मेवाड़ परिपथ को विकसित करना है तो वहाँ कुंभलगढ़, और आज सुबह की करंट की क्लास में बताया हेलीकॉप्टर जायराइड की शुरुआत हो चुकी है। हेलीकॉप्टर जायराइड तेईस दिसंबर से शुरुआत हो चुकी है पर्यटकों के लिए। नाथ द्वारा पिछवाई कला 2021 में यहाँ पे हेलीकॉप्टर जायराइड चला था।
जयसमंद झील जो अब सलूम्बर में चली जा गई है, राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील। गोगुंदा महाराणा प्रताप की जन्मस्थली है, उदय सिंह की मृत्यु हुई थी। कैलाशपुरी नागदा एकलिंगनाथ जी का मंदिर है जो नाथ संप्रदाय का सबसे खास मंदिर माना जाता है, ठीक है, या लकुलिश संप्रदाय का। जगत जगत अंबिका जिसे मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं, त्रिपुरा सुंदरी ये चित्तौड़गढ़ वाला, और गलियाकोट उर्स लगता है यहाँ पे, गलियाकोट डूंगरपुर में उर्स लगता है, तो ये सर्किट भी इसके अंदर शामिल है, मेवाड़ परिपथ के अंदर मुख्य स्थान आते हैं। फिर आता है रणथंभौर सर्किट, और रणथंभौर की बात करें तो टोंक और सवाई माधोपुर आ जाते हैं। सवाई माधोपुर में रणथंभौर अभ्यारण्य जहाँ टाइगर रिजर्व है, और ये रणथंभौर टाइगर रिजर्व कब बना, इसको देखने के लिए कौन नहीं आता होगा 1973 में। बहुत बार न्यूज में देखा होगा कि आज अनुपम खेर आए हैं, आज शाहरुख खान आए हैं, आज वो हस्ती आई है, आज वो हस्ती आई है, तो कितना पर्यटक को बढ़ावा मिलता है, ठीक है। दो टोंक के अंदर, टोंक के अंदर हाथी बाटा, सुनहरी कोठी, ये बहुत डिग्गी कल्याण जी का मेला बहुत चर्चा में रहते हैं। उसके बाद ये सर्किट हो गया हाड़ौती सर्किट। कौन सा? हाड़ौती सर्किट। हाड़ौती का नाम आए बूंदी, कोटा, बारां, झालावाड़। अब कोटा तो और भी हो गया, चम कोटा के नदी पर जहाँ पे चंबल रिवर फ्रंट का निर्माण हो गया, सताईस घाट हो गए, सबसे बड़ी घंटी यहाँ पे लगी, चंबल माता का मंदिर है, तो ये तो देखने लायक हो ही गया। बूंदी क्यों चर्चा में आ गया? बूंदी राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व बन गया यहाँ पे, रामगढ़ विषधारी। बारह बारह में एक तो ध्यान रखना, सिसवाली के अंदर राजस्थान का पहला खनन विश्वविद्यालय है, सहरिया जनजाति है यहाँ पे। और झालावाड़ में एक सूर्य मंदिर है, गागरोन दुर्ग है जो 2013 की यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल है। तो पर्यटक इनके लिए हाड़ौती सर्किट, ठीक है। वागड़ सर्किट प्रस्तावित है, मैंने आपको वैसे बन गया लेकिन अभी शामिल नहीं किया इसके अंदर। उसके बाद में आता है माउंट आबू परिपथ। माउंट आबू में जालोर, पाली, सिरोही। अब जालोर से अलग जिला हो गया सांचौर, तो ये भी इसके अंदर शामिल हो जाएगा वैसे मुख्य, ठीक है। पाली, जालोर, सिरोही, माउंट आबू परिपथ बन गया। तो यहाँ पे सिरोही में सबसे ऊंची चोटी है, सिरोही में नक्की झील है, यहाँ पे ग्रासिया जनजाति रहती है यहाँ पे। और पाली का तो कहना है क्या, जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। रणकपुर के जैन मंदिर, आदिल शाह, विमल शाह, खूब सारे सिरोही पाली के अंदर तो खूब मंदिर हैं। और जालोर के अंदर, और सांचौर को राजस्थान का पंजाब कहते हैं, जालोर में जालोर दुर्ग है, सुंधा माता का मंदिर है इन क्षेत्रों में। तो ये यहाँ प्रथम रोपवे स्थापित किया गया, तो ये रोपवे सारे प्रसिद्ध है। उसके बाद में आता है मेवात सर्किट में एक वैसे अलवर ही आता था, अब अलवर से अलग हो गया, खेरथल अलग हो गया, ये अलग और जिला बहरोड, ये अलग फिर जिला बन गया। तो इसमें देखो पांडुपोल हनुमान जी का मंदिर, भरतरी जिसे मत्स्य का कुंभ कहते हैं, तिजारा अलवर का क्षेत्र।
ठीक है, नारायणी माता का मंदिर है, धौलागढ़ देवी का मंदिर है, तो ये जिलानी माता का मंदिर है, ये क्षेत्र प्रसिद्ध है। अभ्यारण्य यहाँ पे सरिस्का, सरिस्का टाइगर रिजर्व है, यहाँ बाघ देखने के लिए आते हैं, 1978 में बना था। और सरिस्का यहाँ पे बहुत बड़ा होटल है। तो सिलीसेढ़ झील है, यहाँ पे सिलीसेढ़ झील है जिसको रस राजस्थान का नंदनकानन कहते हैं। उसके बाद में आता है भरतपुर परिपथ। भरतपुर परिपथ का मतलब भरतपुर धौलपुर करौली। और ये देखो राजस्थान का पांचवां टाइगर रिजर्व यहीं बना। इसी पूछे कौन से सर्किट में राजस्थान का पांचवां टाइगर रिजर्व बना? करौली धौलपुर। ये भरतपुर परिपथ के अंदर आते हैं, ठीक है। तो भरतपुर परिपथ के अंदर आता है भरतपुर धौलपुर करौली। अब डीग जिला नया बन गया तो ये भी शामिल हो जाएगा, और कल को ये गंगापुर सिटी है ये भी इसमें शामिल हो जाएगा, ठीक है, ये भी इसको शामिल हो जाएगा। अब देखने लायक क्या होता है, डीग, डीग जिला बन गया, डीग जल महलों की नगरी है, केवलादेव अभ्यारण्य भी है, राष्ट्रीय उद्यान भी है। मचकुंड धौलपुर जिसे तीर्थों का भांजा कहते हैं, केला देवी करौली में लखी मेला लगता है, ठीक है। तो ये भरतपुर हो गया, ये मेवात हो गया, ये माउंट आबू हो गया। उसके बाद में देखो ये मैंने आपको टोटल कितने बता दिए, देख लो दोबारा चेक कर लेते हैं, दस हो गए। मरु सर्किट एक, शेखावटी सर्किट दो, मेवाड़ सर्किट तीन, ढूंढाड़ सर्किट चार, मेवाड़ परिपथ पाँच, रणथंबोर छः, हाड़ौती सात, मेवात आठ, भरतपुर नौ और माउंट आबू दस, ठीक है। ये दस परिपथ हो गए, वो बागड़ वाला अभी इसमें शामिल नहीं किया गया है, तो ये क्लियर ध्यान रखना। इसके अलावा अभी तीर्थ सर्किट विकसित हो रहा है, तीर्थ सर्किट जिसमें अजमेर, नाथद्वारा, कांकरोली, महावीर जी ये क्षेत्र आएगा। यानी कौन कौन से, अजमेर वाला क्षेत्र ये, ये राजसमंद का नाथद्वारा, कांकरोली राजसमंद, श्री महावीर जी करौली, ये परिपथ स्थापित हो रहा है। और एक प्रश्न आता है कि राजस्थान का कौन सा शहर या कौन सा स्थान स्वर्णिम त्रिकोण में शामिल है? तो स्वर्णिम त्रिकोण में शामिल है जयपुर। कौन सा? जयपुर शामिल है। तो जयपुर, दिल्ली और आगरा ये स्वर्णिम में शामिल है। इसके अलावा और भी बुद्धा सर्किट बन रहा है, अभी ये बात चल रही है इन पे, बुद्धा सर्किट बनेगा, परिपथ बनेगा, कहाँ से कहाँ तक ये बनेगा आपका, एक आगे ले लेता हूँ मैं, यहाँ बता देता हूँ। बुद्धा सर्किट बनेगा, बुद्धा सर्किट कहाँ से कहाँ तक, यहाँ जयपुर के अंदर विराट है, क्या है? विराट, और कोटा के अंदर कोलवी की गुफा है, कोलवी की गुफाएँ है ना, बौद्ध धर्म से संबंधित ये प्रश्न आता है, इसको जोड़ा जाएगा और यहाँ ये बनेगा बुद्धा सर्किट। तो ऐसे एक कृष्णा सर्किट है, एक कृष्णा सर्किट है जो लगभग श्रीनाथ जी, जहाँ जहाँ श्री कृष्ण जी के मंदिर हैं वो कृष्ण सर्किट के अंदर जोड़े जाएंगे। ब्रजभूमि है जो भरतपुर वाला क्षेत्र वो कृष्ण से संबंधित है, वो जोड़ा जाएगा। तो इस प्रकार ये मुख्य पेपर में आते हैं दस सर्किट, वो पूछे जाते हैं। अब मैं अगर बात करूं कुछ और चीज़ों की, इंपॉर्टेंट बात करूं, आपसे पूछे राजस्थान की प्रथम पर्यटन नीति कब आई?
प्रथम पर्यटन नीति 2001 में आई, ठीक है। नवीन पर्यटन नीति, नवीन पूछे 2020 में। आपसे पूछे नवीन इको टूरिज्म नीति कब आई, टूरिज्म नीति, तो आपका उत्तर होगा 2021, ठीक है। आपसे पूछे ग्रामीण पर्यटन नीति कब आई, ग्रामीण पर्यटन नीति, ये प्रश्न पेपर में पक्का आएगा क्योंकि इसको फ्लैगशिप योजना में शामिल किया है। 30 नवंबर 2022, 30 नवंबर 2022 को ग्रामीण पर्यटन नीति आई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं, ये पहली आई थी, इसमें प्रथम पूछे तो 2010 में आई थी, ठीक है। नवीन आ गई 2020 में। ये आपका आंकड़ा आपको जरूर याद रखना है। सबसे ज़्यादा अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा पर्यटक कहाँ आते हैं, सबसे ज़्यादा तो 2022-23 के अनुसार, 22-23 के अनुसार विदेशी पर्यटक सबसे ज़्यादा आए हैं जयपुर में, ठीक है, जयपुर में, फिर उदयपुर में। और 2022-23 के अनुसार, क्योंकि आर्थिक समीक्षा में गणना होती है, घरेलू पर्यटक आए हैं वो सबसे ज़्यादा अजमेर में आए, सबसे ज़्यादा अजमेर के अंदर आए हैं। और सबसे ज़्यादा आते कहाँ से, अभी 2022-23 के अनुसार सबसे ज़्यादा कहाँ से आए हैं, अमेरिका से विदेशी पर्यटक। अगर विदेशी पर्यटकों की बात करें तो सबसे ज़्यादा अमेरिका से आए, फिर फ्रांस से आए, ये दो भी ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा अमेरिका और फ्रांस से सबसे ज़्यादा आए। अब आपको ये ध्यान रखना है विश्व विरासत सूची में शामिल राजस्थान के पर्यटन स्थल, विश्व विरासत या यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल, सूची में शामिल। देखो सबसे पहले कौन हुआ, 2010 में जंतर मंतर, जयपुर का जंतर मंतर, जयपुर का जंतर मंतर, क्लियर है। उसके बाद आता है 2013। एक और बता देता हूँ आपको, क्या चीज़ है, 1985 केवलादेव, पहले शुरुआत केवलादेव से होती है, केवलादेव पक्षी विहार, पक्षी अभ्यारण्य 1985 में शामिल हुआ। फिर 2010 में जंतर मंतर, 2013 में, 2013 में किले शामिल हुए थे, आमेर का किला, आम गाजर चीकू सूत्र सुना है, आमेर, रणथंबोर, सोनारगढ़, गागरोन, कुंभलगढ़, और चित्तौड़गढ़। आम, गाजर, चीकू सूत्र सुना है ना? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद में शामिल हुआ 2019 में जयपुर परकोटा, जयपुर परकोटा ये शामिल है अब तक हमारे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है। और 2010 में 2010 में कालबेलिया नृत्य, कालबेलिया नृत्य अमूर्त धरोहर सूची में शामिल हुआ, अमूर्त धरोहर सूची में, यानी कोई धरोहर नहीं है, नृत्य ये शामिल हुआ सूची में शामिल। तो उन्नीस सौ पचासी में सबसे पहले केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य, फिर 2010 में जयपुर का जंतर मंतर, फिर 2013 में आमेर, रणथंभौर, सोनारगढ़, गागरोन, कुंभलगढ़, चित्तौड़, और 2019 में जयपुर का परकोटा और 2010 में कालबेलिया नृत्य। तो ये मुख्य आज मैंने आपको क्या बताया, पर्यटक पर्यटन सर्किट बताए दस, इसके अलावा एक्स्ट्रा चीज़ें बता दी। आप सारे विद्यार्थी NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel को फॉलो कर लो ताकि मैं इस प्रकार की क्लासें जैसे जैसे मेरे को टाइम मिलता रहे मैं आपको देता रहूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।